जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग रेलवे ग्रुप डी और रेलवे एनटीपीसी CBT-2 के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए साइंस के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखेंगे। साथ ही साथ उन सवालों से जुड़े हुए संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप सभी से अनुरोध करेंगे कि आप क्लास को ध्यानपूर्वक देखें और सारे सवालों के आंसर कमेंट करें और साथ ही साथ क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास में उपस्थित होकर क्लास का लाभ उठा सकें और क्लास को सपोर्ट मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। Haemophilia is caused due to which of the following deficiency? Answer करेंगे हीमोफीलिया किसकी कमी के कारण होता है। हीमोफीलिया किसकी कमी के कारण होता है? तो आप जानते हैं कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक बीमारी है। याद रखना है, हीमोफीलिया एक प्रकार का अनुवांशिक बीमारी है। क्या है? हीमोफीलिया एक प्रकार का अनुवांशिक रोग है जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हो सकता है, याद रखेंगे। ठीक है, तो हीमोफीलिया एक प्रकार का अनुवांशिक रोग है, याद रखेगा। हीमोफीलिया एक लिंग संलग्न रोग है और अगर किसी व्यक्ति को हीमोफीलिया बीमारी हो जाता है तो उस व्यक्ति को चोट लगने पर बहुत ज्यादा ब्लड निकलता है, यानी ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होता है और रक्त का थक्का नहीं जमता है। ठीक है, जिसके कारण उनकी मृत्यु हो सकती है। तो याद रखना है, हीमोफीलिया बहुत ही खतरनाक बीमारी है। हीमोफीलिया अनुवांशिक रोग है और इसमें रक्त का थक्का नहीं जमता है। ठीक है, तो याद रखिएगा हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं जमता है। तो बस अब आपका आंसर निकल जाएगा। आंसर करें, रक्त का थक्का नहीं जमता है। ठीक है, हीमोफीलिया बीमारी में रक्त का थक्का नहीं जमता है, आप याद रखेंगे। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? याद रखिएगा थ्रोम्बोप्लास्टिन, क्योंकि आप जानते हैं कि थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या करता है, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है। ठीक है, तो अगर थ्रोम्बोप्लास्टिन का कमी हो गया तो रक्त का थक्का तो जमेगा नहीं, समझ में आया, जिसके कारण ब्लीडिंग बहुत ज्यादा होगा चोट लगने पर और व्यक्ति की जान जा सकती है। तो याद रखेंगे हीमोफीलिया मनुष्यों में होने वाला एक लिंग संलग्न रोग है और इससे ग्रसित व्यक्ति का जो ब्लड क्लोटिंग होता है, ब्लड क्लोटिंग का जो क्षमता हो जाता है वो काफी कम हो जाता है। ठीक है, और यह एक अनुवांशिक बीमारी है, याद रखिएगा। अब देखिए थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या है, तो आपको पता होगा थ्रोम्बोप्लास्टिन जिसे कि प्लेटलेट्स भी कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा थ्रोम्बोप्लास्टिन या फिर ब्लड प्लेटलेट्स केवल स्तनधारी वर्ग के शरीर में पाया जाता है, ठीक है। तो थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है याद रखिएगा ये केवल स्तनधारी में पाया जाता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन केवल स्तनधारी के शरीर में पाया जाता है, ठीक है। थ्रोम्बोप्लास्टिन केवल स्तनधारी में पाया जाता है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसे हम लोग प्लेटलेट्स भी कहते हैं। और आप जानते हैं कि शरीर में कहीं कट कट जाने पर ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है कौन, थ्रोम्बोप्लास्टिन, यानी रक्त को जमाने में हेल्प करता है, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है थ्रोम्बोप्लास्टिन, आप याद रखिएगा। तो काफी ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है, ठीक है। तो याद रखिएगा थ्रोम्बोप्लास्टिन ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है और थ्रोम्बोप्लास्टिन की कमी से हीमोफीलिया नामक बीमारी हो सकता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल देख ले हम लोग। तो यहां आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। Which of the following disease is transmitted by heredity only? निम्न में से कौन सा रोग केवल वंशानुगत संचारित होता है? आंसर कीजिएगा, इनमें से कौन सा रोग है जो केवल हेरिडिटी के कारण होता है, केवल वंशानुगत होता है? ठीक है, तो आंसर करें इनमें से कौन सा रोग है जो केवल हेरिडिटी के कारण होता है, वंशानुगत के कारण होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होने वाला है, हीमोफीलिया। आप जानते हैं कि हीमोफीलिया क्या है, तो हीमोफीलिया एक प्रकार का अनुवांशिक रोग है, ठीक है। तो याद रखिएगा आपका सही आंसर क्या होगा, हीमोफीलिया, क्योंकि हीमोफीलिया जो है ये एक प्रकार का अनुवांशिक बीमारी है। अब अब हीमोफीलिया के अलावा और भी कुछ बीमारी है जो हेरिडिटी के कारण होता है, अनुवांशिकी के कारण होता है। तो यहाँ याद रखना है आपको क्या क्या, जैसे एग्जाम्पल आपसे पूछ सकता है तो आप याद रखिएगा, जैसे आपसे पूछता है कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है, तो कलर ब्लाइंडनेस भी आप जानते हैं कि कलर ब्लाइंडनेस क्या है, वर्णांधता। और वर्णांधता बीमारी क्या होता है, किससे होता है, तो आप याद रखिएगा वर्णांधता बीमारी जो है, ठीक है, तो वर्णांधता बीमारी जो है जिसे कलर कलर ब्लाइंडनेस कहा जाता है, तो कलर ब्लाइंडनेस या वर्णांधता बीमारी जो है इसमें क्या होता है, लाल और हरा रंग पहचानने का क्षमता जो होता है व्यक्ति का वो खो जाता है, ठीक है। और यह बीमारी जो है पुरुषों में ज्यादातर होता है, कलर ब्लाइंडनेस का बीमारी आप याद रखिएगा, ठीक है। और इसका वाहक क्या होता है, तो याद रखना है इसमें इस, इस बीमारी की वाहक जो होती है स्त्रियां होती है, ठीक है। तो कलर ब्लाइंडनेस याद रखना है कि जिस व्यक्ति में होता है वह लाल और हरा रंग पहचानने का क्षमता खो देता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। और इस बीमारी को क्या कहा जाता है, तो कलर ब्लाइंडनेस को डाल्टोनिज्म भी कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कलर ब्लाइंडनेस को डाल्टोनिज्म भी कहा जाता है, ठीक है। आ गया समझ में।
तो याद रखिएगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पे और भी आपका सवाल बन सकता है, जैसे टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम क्या है? तो टर्नर सिंड्रोम भी याद रखना है, एक प्रकार का अनुवांशिक बीमारी है, ठीक है, याद रखिएगा। और आपको क्या होता है, डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम याद रखना है, डाउन सिंड्रोम भी किस प्रकार का बीमारी है, अनुवांशिक बीमारी है। तो colour blindness, haemophilia, Turner syndrome, ठीक है, डाउन सिंड्रोम, ये सब याद रखना है, कुछ पर, कुछ अनुवांशिक बीमारी है, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा वंशानुगत संचारित होता है? तो हीमोफीलिया बीमारी जो है वंशानुगत संचारित होता है, याद रखेंगे, ठीक है। Which one among the following is not correct about Down syndrome? Down syndrome के विषय में कौन सा स्टेटमेंट गलत है? Option number A, it is a genetic disorder. तो पहला तो सही है कि डाउन सिंड्रोम जो है ये एक हेरिडिटी डिजीज है, जेनेटिक बीमारी है, ये तो सही है, लेकिन आपसे पूछा है कौन सा सही नहीं है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगला ऑप्शन, प्रभावित व्यक्ति में समय पूर्व वयोवृद्धि होती है, यानी अगर किसी व्यक्ति को डाउन सिंड्रोम हो जाए तो वह व्यक्ति समय से पहले बूढ़ा हो जाता है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि आपसे पूछ रहा था कि डाउन सिंड्रोम के विषय में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी गलत दिया हुआ है, बाकी तीन ऑप्शन सही है। तो याद रखना है कि डाउन सिंड्रोम जो है एक प्रकार का जेनेटिक डिसऑर्डर होता है और डाउन सिंड्रोम होने पर व्यक्ति में मानसिक मंदन हो जाता है, यानी व्यक्ति जो है मेंटल रूप से थोड़ा परेशान हो जाता है, यानी माइंड जो है थोड़ा कम काम करता है, याद रखना है। और प्रभा-, प्रभावित व्यक्ति में खुले मुंह के साथ खातिका युक्त जिह्वा होती है, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे आपका सही दिया हुआ है और गलत स्टेटमेंट कौन था? ऑप्शन नंबर बी, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, आप याद रखिएगा, ठीक है। आया सवाल समझ में? तो याद रखिएगा शरीर अल्प विकसित होता है, कद छोटा हो सकता है, ठीक है, इस तरह का बीमारी में, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल देख लेते हैं अब। People drinking water from a shallow hand pump are likely to suffer from all of the following disease except. छिछले हैंडपंप से पानी पीने वाले लोगों को नीचे लिखे सभी रोगों के होने की संभावना है सिवाय, ठीक है, यानी छिछले हैंडपंप से पानी पीने वाले लोगों को नीचे लिखे सभी रोगों के होने की संभावना है सिवाय, मतलब अगर कोई छिछला हैंडपंप का पानी पीता है तो उसको इनमें से तीन बीमारी हो सकता है, एक बीमारी को छोड़कर, ठीक है, तो वही आपको बताना है। तो आंसर कीजिए, आंसर क्या होगा, ठीक है, आंसर कीजिए, आंसर क्या होगा देखिए, ठीक है, आंसर कीजिए।
देखिए आंसर क्या होगा इसका, पीलिया, क्योंकि हैजा आप जानते हैं पानी के से हैजा बीमारी जो होता है गंदा पानी पीने से होता है, टाइफाइड भी गंदा पानी पीने से होता है, और फ्लोरोसिस बीमारी क्या होता है, पानी में फ्लोराइड की अधिकता से होता है। तो ये तीनों बीमारी तो है जो छिछले हैंडपंप से पानी पीने वाले लोगों को होता है, ठीक है। और पीलिया जो है ये अलग बीमारी है। तो आपका सही आंसर क्या होगा, आप याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब पीलिया क्या होता है, तो पीलिया जानते हैं कि यकृत को प्रभावित करता है। पीलिया बीमारी जो है लीवर को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है, तो पीलिया बीमारी लीवर को प्रभावित करता है, जिसमें याद रखिएगा पीलिया जो है एक यकृत रोग है जिसमें रक्त में बाइल पिगमेंट अधिक मात्रा में चले जाता है। यानी पीलिया बीमारी में क्या होता है, ब्लड में बाइल पिगमेंट बहुत ज्यादा पहुंच जाता है। इसमें यकृत में पित्त वर्णक का निर्माण अत्यधिक मात्रा में होने लगता है, परंतु यकृत की कोशिकाएं इसका उत्सर्जन बहुत कम मात्रा में करती है, जिसके फलस्वरूप पित्त वर्णक शरीर के ब्लड में प्रवेश कर जाता है, ठीक है, समझ में आए। यानी ब्लड में बाइल, याद रखना है, ब्लड में बाइल पिगमेंट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और इसी के कारण पीलिया बीमारी होता है और पीलिया बीमारी यकृत या लीवर को प्रभावित करता है, आप याद रखेंगे, ठीक है, समझ में आ गया। बिलरुबिन बढ़ जाता है इसमें, याद रखिएगा। अब देखिए एक ऑप्शन है हैजा। हैजा आप जानते हैं कि गंदा पानी पीने से हैजा होता है, और हैजा किससे होता है, तो हैजा विब्रियो कोलेरा नामक बैक्टीरिया से होता है। तो याद रखिएगा हैजा किससे होता है, हैजा विब्रियो कोलेरा जीवाणु से होता है, ठीक है। तो हैजा विब्रियो कोलेरा जीवाणु से होता है, आप याद रखिएगा। और यह मक्खियों द्वारा फैलता है। रोगी के शरीर में जल की कमी हो जाती है तथा ब्लड का संचार जो है वो धीमा पड़ जाता है, ठीक है। अब ये जो है हैजा बीमारी जो है गंदा पानी पीने से होता है, आप याद रखिएगा। और हैजा से बचने के लिए हैजा का टीका लगाना चाहिए, साफ पानी पीना चाहिए, पानी को उबाल कर पीना चाहिए, ठीक है। और बहुत सारा दवाई भी आता है इसके लिए, ठीक है। तो हैजा समझ में आ गया। इसके बाद टाइफाइड। टाइफाइड भी बहुत खतरनाक बीमारी है, आप जानते हैं। तो टाइफाइड जो है बैक्टीरिया के कारण होता है। साल्मोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु से टाइफाइड बीमारी होता है। और टाइफाइड को क्या कहा जाता है, आंत का बुखार भी कहा जाता है। तो ये सवाल इंपॉर्टेंट है, आंत का बुखार किसे कहा जाता है, तो याद रखना है टाइफाइड को आंत का बुखार कहा जाता है, ठीक है। टाइफाइड को आंत का बुखार कहा जाता है। और टाइफाइड बीमारी पानी की गंदगी से फैलता है, ठीक है, पानी की गंदगी से फैलता है और इसमें बुखार बहुत ज़्यादा होता है शरीर में और सिर दर्द भी बहुत ज़्यादा करता है टाइफाइड होने पर, याद रखिएगा, ठीक है। और टाइफाइड से बचने के लिए कौन सा दवा दिया जाता है, तो टाइफाइड से बचने के लिए क्लोरोमाइसिटीन, याद रखना है, टाइफाइड से बचने के लिए क्लोरोमाइसिटीन का दवा दिया जाता है, ठीक है।
याद रखिएगा। और फ्लोरोसिस, तो याद रखिएगा छिछले हैंडपंप में अगर फ्लोराइड की मात्रा अधिक होगी तो उससे फ्लोरोसिस नामक बीमारी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? पीलिया, जो कि छिछले यानी पीलिया बीमारी जो है गंदा पानी पीने से नहीं होता है। बाकी हैजा, टाइफाइड और फ्लोरोसिस बीमारी जो है ये गंदा पानी पीने से होता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो क्लास को एक बार फटाफट यहाँ पे देखिए आंसर गलत दिया हुआ है, ठीक है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, याद रखिएगा। समझ में आ गया क्वेश्चन? तो एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो याद रखिएगा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी जॉन्डिस या पीलिया आपका सही आंसर होगा, ठीक है। Which of the following is deficient during dehydration of body? शरीर के डिहाइड्रेशन के दौरान किसकी कमी हो जाती है? तो आंसर करेंगे शरीर के डिहाइड्रेशन के दौरान किसका कमी हो जाता है, ठीक है। तो आप सभी को याद होगा कि शरीर में अगर कभी डिहाइड्रेशन होता है तो उससे सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है। ऑप्शन के अनुसार आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। तो डिहाइड्रेशन के दौरान किसकी कमी हो जाती है? तो याद रखेंगे डिहाइड्रेशन के दौरान सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा, याद रखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहां से बहुत अच्छा एक ऑप्शन दिया है आरबीसी डब्ल्यूबीसी, जो कि सवाल यहां से बहुत पूछता है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देखिएगा, आरबीसी को क्या कहा जाता है? आरबीसी को एरिथ्रोसाइट कहा जाता है, पढ़ाया हुआ है आप, आपका, आप जानते भी होंगे। तो आरबीसी को क्या कहा जाता है? आरबीसी को एरिथ्रोसाइट कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। सबसे पहले ब्लड के बारे में आप जानते हैं कि ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है, ब्लड एक तरल संयोजी ऊतक है। शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग सात प्रतिशत होता है। ब्लड एक क्षारीय, ब्लड क्या है? ब्लड क्षारीय होता है, क्षारीय विलयन है। ब्लड का पीएच मान कितना होता है? तो ब्लड का पीएच मान 7.4 होता है, याद रखिएगा। और एक वयस्क वयस्क मनुष्य में औसतन पाँच से छह लीटर ब्लड होता है, याद रखिएगा। ब्लड जो है किससे मिलकर बना है? तो आप ये भी याद रख सकते हैं कि ब्लड जो है प्लाज्मा, ब्लड जो है प्लाज्मा और किससे मिलकर बना है बताएं फटाफट। ब्लड जो है प्लाज्मा और ब्लड कॉर्पसल से मिलकर बना है, ठीक है, ब्लड कॉर्पसल से मिलकर बना है। तो आप याद रखिएगा कि प्लाज्मा और कॉर्पसल से मिलकर ब्लड का निर्माण होता है, ठीक है। कितना प्रतिशत प्लाज्मा होता है? तो ब्लड में कितना प्रतिशत प्लाज्मा होता है? साठ प्रतिशत। तो याद रखना है कि ब्लड में साठ प्रतिशत भाग जो होता है ये प्लाज्मा का होता है, पचपन से साठ प्रतिशत भाग जो है ब्लड में प्लाज्मा होता है, बाकी चालीस प्रतिशत आप याद रखिएगा कि ब्लड कॉर्पसल्स होता है, ठीक है। प्लाज्मा क्या होता है? तो प्लाज्मा रक्त का अजीवित तरल भाग होता है, ठीक है। रक्त का लगभग साठ प्रतिशत प्लाज्मा होता है और प्लाज्मा में सबसे अधिक जल होता है, यह भी आप याद रखिएगा कि प्लाज्मा में सबसे अधिक जल होता है। प्लाज्मा का काम क्या होता है? तो प्लाज्मा पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन करता है। तो याद रखिएगा प्लाज्मा जो है पचे हुए भोजन और हार्मोन को शरीर में एक जगह से दूसरे जगह भेजने का काम करता है। इसके अलावा ब्लड कॉर्पसल्स को आप जानते हैं कि ब्लड कॉर्पसल्स का भी तीन भाग होता है, जैसे एक होता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और ब्लड प्लेटलेट्स। तो आरबीसी के बारे में आप जानते हैं, आरबीसी को क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट। तो याद रखिएगा आरबीसी को एरिथ्रोसाइट कहा जाता है। आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? 20 से 120 दिन आरबीसी का जीवन काल होता है। आरबीसी जो होता है, याद रखिएगा, आरबीसी जो होता है, ठीक है, आरबीसी जो होता है ये स्तनधारी, स्तनधारी का आरबीसी कैसा होता है? तो याद रखिएगा स्तनधारी के आरबीसी कण जो होता है वो उभयावतल होता है। कैसा होता है? उभयावतल होता है। और स्तनधारी के आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है। याद रखिएगा स्तनधारी के आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है। ठीक है, आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है। अपवाद कौन कौन सा है? तो ऊंट और लामा। तो याद रखिएगा कि आरबीसी स्तनधारी के आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है। और इसका अपवाद कौन कौन सा है? तो ऊंट और लामा दो ऐसे जीव हैं, ठीक है, जिनके मतलब ऊंट और लामा दो ऐसे स्तनधारी हैं जिनके आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है, बाकी स्तनधारी के आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है, आप याद रखिएगा। आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो आरबीसी का निर्माण बोन मेरो में होता है, जानते हैं आप लोग। तो आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो बोन मेरो, जिसे अस्थि मज्जा कहा जा कहा जाता है, ठीक है। तो आरबीसी का निर्माण बोन मेरो में होता है, याद रखिएगा। Protein, iron, vitamin B twelve और फॉलिक एसिड से आरबीसी का निर्माण होता है, याद रखिएगा, ठीक है, समझ में आ गया। और और आरबीसी का जीवन काल 20 से 120 दिन होता है, आपको पता होगा। आरबीसी में हीमोग्लोबिन होता है, हीम जो है रंजक है और ग्लोबिन प्रोटीन होता है, याद रखिएगा। हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है, ठीक है। हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है। डब्ल्यूबीसी को क्या कहा जाता है? तो डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट कहा जाता है, पढ़े होंगे, ये भी सवाल पूछा जाता है। डब्ल्यूबीसी को क्या कहा जाता है? तो डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट कहा जाता है या फिर व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स कहा जाता है, ठीक है। डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स को ल्यूकोसाइट कहा जाता है और इसमें केंद्रक पाया जाता है। डब्ल्यूबीसी का निर्माण बोन मेरो में होता है, कभी कभी इसका निर्माण यकृत या पला या पलिहा में भी होता है, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी का निर्माण बोन मेरो में होता है, लेकिन कभी-कभी डब्ल्यूबीसी का निर्माण यकृत या फिर प्लीहा में भी होता है। डब्ल्यूबीसी का जीवन काल 2 से 4 दिन होता है, याद रखिएगा। और डब्ल्यूबीसी हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखने में हेल्प करता है, याद रखेंगे, ठीक है। तो ये सब सवाल आप याद रखिएगा, अच्छा सवाल था। तो शरीर के निर्जलीकरण के दौरान किसकी कमी हो जाती है? तो सोडियम क्लोराइड का कमी हो जाता है डिहाइड्रेशन होने पर, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल देख लेते हैं। क्लास को सपोर्ट कर दीजिए, एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ जाएं। Excess of which of the following in the blood causes the blue baby syndrome disease. रक्त में किसकी अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है? रक्त में किसकी अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है? ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? आप जानते हैं नाइट्रेट। नाइट्रेट की अधिकता से क्या होता है? ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। आया समझ में? तो ब्लू बेबी सिंड्रोम नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है, याद रखेंगे। The well known bubble baby disease is said to be because, बहुचर्चित बबल बेबी रोग ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि, मतलब बबल बेबी रोग इसका नाम क्यों पड़ा है ऐसा पूछ रहा है। Option number A, it is caused by water bubbles, यह पानी के बुलबुले के कारण होता है। Option number B, the baby suffering from disease make saliva bubbles, जो रोगग्रस्त बच्चा है, शिशु है, वो लार के बुलबुले बनाता है। Option number C, the sick child is treated in germ free plastic bubbles, रोगग्रस्त शिशु का उपचार जर्म रहित प्लास्टिक के बुलबुले में किया जाता है। Option number D, this disease is cured with water bubbles only, इस रोग को पानी के बुलबुले से ही ठीक किया जा सकता है। तो आंसर कीजिए, इसमें सही आंसर क्या होगा? ठीक है, समझ में आ रहा है? तो आंसर कीजिए, आंसर क्या होगा? तो आपको याद रखना है बहुचर्चित बबल बेबी रोग, यानी बबल बेबी रोग इसका नाम क्यों पड़ा है? क्योंकि बबल बेबी रोग एक ऐसा रोग है जिस जो बच्चों में होता है, शिशु में होता है। ठीक है, और इस रोग से ग्रसित शिशु जो है वो लार के बुलबुले बनाता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो याद रखेंगे कि बबल बेबी रोग का नाम इस ऐसा इसलिए पड़ा है क्योंकि यह रोग जो है बच्चों में होता है और इस रोग से ग्रसित बच्चा जो है वो लार का बुलबुला बनाता है, याद रखेंगे। ठीक है, the presence of an excess of which of the following in water causes blue baby syndrome, पानी में किसकी अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? पानी में किसकी अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? तो पानी में अगर क्या ऐसा ज्यादा हो जाएगा जिसको पीने से हमारे शरीर में नाइट्रेट की उपस्थिति ज़्यादा हो जाती है, जिससे ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है। तो पानी में अगर नाइट्रेट मिला हुआ है और अगर उसको हम लोग कंज्यूम करते हैं तो उससे क्या होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी हो जाता है। ठीक है, तो आपका सही आंसर क्या होगा? तो पानी में नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है, याद रखिएगा। ठीक है, which of the following disease are caused by the consumption of water contaminated by mercury and nitrate. ठीक है, आंसर कीजिएगा, बहुत अच्छा सवाल है ये। ठीक है, पूछ रहा है पारे और नाइट्रेट से संदूषित जल के उपभोग से निम्नलिखित में से कौन सा बीमारी होता है। ठीक है, पारा और नाइट्रेट, यानी अगर जल में पारा का अधिकता हो जाए तो उससे कौन सा बीमारी होगा, जल में नाइट्रेट का अधिकता हो जाए उससे कौन सा बीमारी होगा, ऐसा आपसे पूछ रहा है। तो आंसर कीजिए, ऑप्शन देख लीजिए और आंसर कीजिए।
ठीक है, कि जल में पारा अधिक हो गया तो उससे कौन सा बीमारी होगा? तो याद रखना है जल में, पानी में पारा की अधिकता से कौन सा बीमारी होता है? तो पारा अगर जल में अधिक हो जाएगा तो उससे याद रखना है कि मिनीमाता बीमारी होता है। तो यहाँ तो मिनीमाता पहले लिखा हुआ है, ठीक है, तो हो सकता है मिनीमाता बीमारी पहले लिखा है, ठीक है, यहाँ देखिए बाद में लिखा है, तो जैसा ऑर्डर में पूछा है वैसे ही लिखेंगे। तो ये तो ऑप्शन ऐसे गलत हो गया, ये भी गलत है। तो पारा की अधिकता से याद रखना मिनीमाता बीमारी होता है और नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। समझ में आया? तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा ये आपका सही आंसर होगा। तो आप याद रखिएगा पारा और नाइट्रेट से संदूषित जल के उपभोग से कौन सा रोग होता है? तो पानी में पारा की मात्रा अधिक होने से याद रखना मिनीमाता बीमारी होता है और पानी में नाइट्रेट की मात्रा अधिक होने से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है। ठीक है, आया समझ में? अब देखिए यहाँ पारा से बहुत सारा सवाल एग्जाम में पूछा जाता है, तो थोड़ा सा सवाल यहाँ पे देख लीजिएगा जो एग्जाम में पूछता है आपसे। तो आप जानते हैं पारा जो है, पारा का मुख्य अयस्क का नाम क्या है बताएं। पारा का मुख्य अयस्क का नाम क्या है? सिनेबार। ठीक है, सिनेबार अयस्क से पारा का निष्कर्षण किया जाता है, याद रखिएगा। और सिनेबार का फॉर्मूला क्या होता है? एच जी एस। ठीक है, पारा का सिंबल क्या होता है? एच जी होता है, याद रखिएगा। तो पारा का निष्कर्षण मुख्यतः सिनेबार अयस्क से किया जाता है। ठीक है, और पारा जो होता है याद रखना है, पारा रूम टेम्परेचर पर लिक्विड अवस्था में पाए जाने वाला धातु है। पारा क्या है? मेटल है। तो याद रखिएगा ये सवाल कि पारा लिक्विड मेटल है। ठीक है, लिक्विड मेटल है। पारा जो है द्रव धातु है, याद रखिएगा। ठीक है, और आपको याद रखना है कि पारा धातुओं के साथ अभिक्रिया करके एमलगम बनाता है। तो ये सवाल बहुत पूछा जाता है कि कौन सा धातु है जो एमलगम बनाता है, तो पारा धातुओं के साथ अभिक्रिया करके एमलगम बनाता है, लेकिन लोहा एमलगम नहीं बनाता है। तो ये सवाल पूछेगा कौन एमलगम नहीं बनाता है, तो लोहा नहीं बनाता है। तो याद रखना है लोहा एमलगम नहीं बनाता है। ठीक है, तो ये सवाल बहुत पूछता है कि पारा को किस धातु के बर्तन में रखा जाता है, तो याद रखना है पारा को लोहे से बने बर्तन में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि लोहा जो है पारा के साथ अभिक्रिया नहीं करता है। समझ में आया? तो याद रखना है कि लोहा, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, लोहा एमलगम नहीं बनाता है, आप याद रखिएगा। और पारा को रखा कहाँ जाता है, तो याद रखना है पारा को लोह बर्तन में रखा जाता है। समझ में आया? पारा को लोह बर्तन में रखा जाता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछेगा आपसे सवाल, तो याद रखिएगा पारा को लोह बर्तन में रखा जाता है क्योंकि पारा जो है लोहा के साथ अभिक्रिया नहीं कर पाता है, जिसके वजह से सुरक्षित रहता है। ठीक है, पारा का उपयोग आप जानते हैं कि थर्मामीटर, बैरोमीटर में पारा का इस्तेमाल किया जाता है। सिंदूर जो है, सिंदूर में भी पारामीटर का इस्तेमाल, सिंदूर सिंदूर में भी पारा का इस्तेमाल किया जाता है, यानी मरकरी का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान दीजिएगा, ये सवाल बहुत पूछा जाता है, मर्क्यूरस क्लोराइड। ठीक है, मर्क्यूरस क्लोराइड क्या पूछता है, तो आपको पूछेगा कि मर्क्यूरस क्लोराइड को क्या कहा जाता है, कैलोमल। कैलोमल किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा मर्क्यूरस क्लोराइड को कैलोमल कहा जाता है। ठीक है, पूछेगा मर्क्यूरस क्लोराइड को क्या कहा जाता है, तो कैलोमल कहा जाता है मर्क्यूरस क्लोराइड को, आप याद रखिएगा। फिर आपसे पूछेगा कि सिंदूर, सिंदूर जो है ठीक है, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या ऐसे पूछ देगा, ठीक है, तो आपको याद रखना मर्क्यूरिक सल्फाइड। समझ में आ रहा है, इंपॉर्टेंट सवाल है बहुत ज्यादा, मर्क्यूरिक सल्फाइड। तो याद रखिएगा मर्क्यूरिक सल्फाइड, जिसे वर्मिलियन भी कहा जाता है। तो एग्जाम में पूछता है वर्मिलियन किसे कहा जाता है, तो मर्क्यूरिक सल्फाइड को वर्मिलियन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मर्क्यूरिक सल्फाइड को वर्मिलियन कहा जाता है। तो याद रखिएगा मर्क्यूरिक सल्फाइड को वर्मिलियन कहा जाता है और इसका उपयोग सिंदूर बनाने में किया जाता है। क्या बनाने में किया जाता है? सिंदूर में क्या होता है? तो याद रखना है सिंदूर में मर्क्यूरी होता है, ठीक है, समझ में आया। सिंदूर में क्या होता है? पारा होता है, याद रखिएगा। मर्क्यूरिक सल्फाइड जो है सिंदूर में होता है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट में भी मरकरी का वाष्प और आर्गन गैस भरा होता है, तो याद रखिएगा कि ट्यूबलाइट में मरकरी का वाष्प भरा हुआ होता है। इसके अलावा पारा को क्या कहा जाता है? क्विक सिल्वर भी कहा जाता है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। पारा या मरकरी जिसे एचजी से डिनोट किया जाता है, इसे क्या कहा जाता है? क्विक सिल्वर भी कहा जाता है। तो ये सब सवाल आप याद रखेंगे, एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे कि पारा, लोहा, प्लूटोनियम, थोरियम, यूरेनियम, ठीक है, इन सब का जो यौगिक है, जैसे चांदी, सोना, ठीक है, इन सब का जो यौगिक है उन सबको आप याद रखिए। जैसे कैल्शियम का यौगिक कौन कौन सा हो गया, समझ में आ रहा है, ठीक है, और कैल्शियम का उपयोग क्या है, यहाँ से बहुत सारा सवाल पूछता है, ठीक है। तो ये सवाल आप समझ गए होंगे कि पारा और नाइट्रेट, नाइट्रेट से संदूषित जल के उपभोग से कौन सा रोग होगा, तो पानी में पारा की अधिकता से मिनीमाता बीमारी होता है और पानी में नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल, which of the following elements has the lowest melting point, सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट किसका है, ठीक है। आप देख के आंसर नहीं कर सकते, ये धातु है, ये धातु है, ये धातु है, तो आंसर क्या होगा? आर्गन। आर्गन का क्या होगा? सबसे कम गलनांक होगा, सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट किसका होगा? आर्गन का होगा। यहाँ पे आर्गन गैस है, बाकी तीनों ठोस है, ठीक है, तो आंसर क्या होगा? आर्गन। आर्गन का गलनांक जो होगा ये सबसे कम होगा। अब आर्गन होता क्या है, तो आप जानते हैं आर्गन एक अक्रिय गैस है। अक्रिय गैस मतलब इनर्ट गैस है। इनर्ट गैस क्या होता है पता होगा, और टोटल इनर्ट गैस कितना है बताइए, ठीक है। देखिए याद रखना है अक्रिय गैस यहाँ पे हम लिखते हैं पहले, पहले तो आपको याद रखना है अक्रिय गैस कितना है, इनर्ट गैस कितना है। तो टोटल छह अक्रिय गैस है, एग्जाम में पूछेगा टोटल अक्रिय गैस कितना है, टोटल हेलोजन कितना है, टोटल उपधातु कितना है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। हेलोजन पढ़े थे पांच है, कुल हेलोजन पांच है, और कुल अक्रिय गैस कितना है, छह है, और उपधातु टोटल कितना है, सात है। तो अक्रिय गैस छह है, हेलोजन पांच है, उपधातु सात है, याद रख लीजिएगा। तो टोटल अक्रिय गैस कितना है, छह है। कौन कौन सा? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. समझ में आया? तो टोटल छह अक्रिय गैस है। अक्रिय गैस को शून्य वर्ग में रखा गया है, जीरो ग्रुप में रखा गया है। अब क्यों जीरो ग्रुप में रखा गया, एग्जाम में पूछ देगा अक्रिय गैस को किस ग्रुप में रखा गया, हम भूल गए।
कि क्या होगा, हम याद करके गए थे भूल गए। तो अब निकालेंगे कैसे पता है, आर्गन का एटॉमिक नंबर हम जानते हैं कितना होता है, आर्गन का अठारह होता है ना, आर्गन का अठारह होता है। अब इसको कर देंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दस दस आठ अठारह, तो बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन बचा है इसका, बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन तो आठ है, आठ तो पूरा फुलफिल है, समझ में आया, यानी इसका बाहरी कक्षा में जीरो इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब है अक्रिय गैस को जीरो ग्रुप में रखा गया होगा। समझ में आया? तो आप ऐसे करके ग्रुप निकाल लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, याद रखने का उतना जरूरत नहीं है, ठीक है, समझ में आया। तो आप याद रखेंगे क्या यहाँ से कि अक्रिय गैस का टोटल संख्या छः होता है और अक्रिय गैस को जीरो ग्रुप में रखा गया। अगर भूल भी जाते हैं कि जीरो ग्रुप में रखा गया तो एग्जाम्पल अगर आपको याद है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके जो भी बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होगा वही उसी ग्रुप में उसको रखा जाता है। समझ में आया? तो ये आप याद रख लीजिएगा। अक्रिय गैस की खोज किसने की? तो अक्रिय गैस की खोज लॉकियर नामक वैज्ञानिक ने किया था। रैमजे, लॉकियर और रेले, इन तीनों को श्रेय जाता है। तो अक्रिय गैसों की खोज का श्रेय लोकियर, रैमजे और रेले नामक वैज्ञानिक को जाता है। अक्रिय गैस को उत्कृष्ट गैस या नोबेल गैस भी कहा जाता है। रेडॉन को छोड़कर सभी अक्रिय गैस जो है वायुमंडल में पाई जाती है, ठीक है, रेडॉन को छोड़कर सभी अक्रिय गैस वायुमंडल में पाई जाती है। अब यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, आर्गन। तो आर्गन जो है सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला अक्रिय गैस है, ठीक है, तो इसको लिख लीजिएगा कि सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला अक्रिय गैस, सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? तो अच्छा सवाल है ना, सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला अक्रिय गैस, ठीक है, अक्रिय गैस, तो याद रखना है सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है, आर्गन है, ठीक है। और आर्गन की खोज किसने किया? तो आर्गन की खोज रैमजे नामक वैज्ञानिक ने किया था। आर्गन का उपयोग विद्युत बल्बों में भरने में किया जाता है, क्योंकि पूछेगा, ऐसे पूछता है कि आर्गन जो है ना विद्युत बल्ब में क्यों भरा जाता है, समझ में आया? तो आपको याद रखना है कि आर्गन अगर हम विद्युत बल्ब में भरते हैं तो फिलामेंट जो है ज़्यादा टाइम तक सुरक्षित रहता है। जो फिलामेंट मान लीजिए चार महीना तक टिकता, अब अगर उसमें आर्गन भरेंगे तो वही चार महीना जो है उसको एक्सटेंड करके बारह महीना पंद्रह महीना तक वो खराब नहीं होगा, मतलब समझाने के लिए बता रहे हैं। तो याद रखना है कि प्रकृति प्रकृति में वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला अक्रिय गैस आर्गन है। आर्गन की खोज रैमजे नामक वैज्ञानिक ने किया और आर्गन का उपयोग विद्युत बल्ब में किया जाता है क्योंकि आर्गन जो है विद्युत बल्ब के फिलामेंट को ज़्यादा टाइम तक सुरक्षित रखता है। ठीक, समझ में आया? तो याद रख लीजिएगा। चलिए अगला सवाल देखें, तो अगला सवाल देख लेते हैं। तो प्लीज़ क्लास को आप लोग सपोर्ट कीजिए, क्लास को आपकी ज़रूरत है तो प्लीज़ सपोर्ट करें। अगला सवाल, निम्नलिखित तत्वों में से किसकी परमाणु संख्या फ्लोरीन से अधिक है? ठीक है, तो आप आंसर कर दीजिए, फ्लोरीन से अधिक किसका है परमाणु संख्या?
दिख भी गया, वैसे भी आंसर आप जान ही रहे हैं सोडियम ही होगा, क्योंकि सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, ग्यारह होता है, और फ्लोरीन का कितना होता है, नौ होता है, तो आपका आंसर क्या होगा, सोडियम होगा। ठीक है, अच्छा बेरिलियम का परमाणु संख्या कितना होता है, कितने बच्चे जानते हैं कमेंट करें। बेरिलियम का परमाणु संख्या कितना होता है, चार होता है। ठीक है, याद रखिएगा बेरिलियम को बीई से लिखा जाता है और बेरिलियम का एटॉमिक नंबर चार होता है। बोरोन का आप जानते हैं कि बोरोन को बी से लिखा जाता है, एटॉमिक नंबर पाँच होता है। और नाइट्रोजन का तो आप सब जानते हैं कि एटॉमिक नंबर सात होता है, तो ये याद रखिएगा। तो सोडियम यहाँ पे सही आंसर होगा कि सोडियम का एटॉमिक नंबर जो है फ्लोरीन से अधिक है। ठीक है, अब सोडियम से देखिए कुछ आपको बताते हैं जो इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है आपके एग्जाम में। ठीक है, सोडियम क्या है, काफ़ी सॉफ्ट धातु होता है, सोडियम जो है काफ़ी मुलायम धातु होता है और सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। तो आपसे पूछेगा कौन सा ऐसा धातु है जिसे चाकू से काटा जा सकता है, सोडियम धातु को चाकू से काटा जा सकता है। सोडियम धातु काफ़ी मुलायम होता है, सोडियम धातु पानी में तैर सकता है, ये याद रखिएगा, पानी में तैर सकता है। पूछेगा पानी में तैर सकता है कौन सा धातु, तो याद रखना है कि सोडियम धातु पानी में तैर सकता है। तो इसको पानी में रखते नहीं हम लोग, कहाँ रखते हैं, केरोसिन तेल में। याद रखना है कि सोडियम धातु जो है बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है। ठीक है, सोडियम धातु बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है, तो सोडियम धातु को अगर पानी में रखेंगे तो पानी में तैरेगा, और पानी में तैरेगा तो हवा के संपर्क में आएगा, हवा के संपर्क में आएगा तो आग लग जाएगा। समझ में आया, जिसके वजह से सोडियम तेल को हम लोग केरोसिन तेल में, मतलब सोडियम को हम लोग केरोसिन तेल में रखते हैं। आया समझ में? तो कॉन्सेप्ट आपको रखना है कि अगर रटिएगा सिर्फ कि इसको कहाँ पे रखते हैं सोडियम को, तो आपका एग्जाम में गलती हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम में आप जानते हैं कुछ तत्वों को पानी में रखा जाता है, कुछ तत्वों को केरोसिन तेल में रखा जाता है। तो आपको ये चीज़ याद रखना है कि सोडियम बहुत अभिक्रियाशील होता है, लेकिन सोडियम क्या है, पानी में तैरता है। तो जब पानी में तैरेगा वो तो हवा के संपर्क में तो आएगा ही आएगा, और हवा के संपर्क में आएगा तो आग लगेगा कि नहीं, पानी में, पानी में आग लग जाएगा, जिसके वजह से सोडियम को हम लोग पानी में तो रख नहीं सकते हैं। तो सोडियम को रखेंगे कहाँ पे, सोडियम को केरोसिन तेल में रखेंगे। समझ में आया? अगर ये भी दिक्कत हो रहा है समझने में तो आप याद रखिएगा केरोसिन, केरोसिन आप जानते हैं, यमराज आप जानते हैं कि यमराज जो है बुरे लोगों को केरोसिन तेल में छकते हैं, है ना। तो यहाँ पे देखिए यम लिखा है, यानी यमराज भगवान जो है केरोसिन तेल में छकते हैं। तो सोडियम, समझ में आया, यम केरोसिन, तो सोडियम को केरोसिन तेल में रखा जाता है। ठीक है, और सोडियम काफ़ी मुलायम धातु होता है, चाकू से काटा जा सकता है, हल्का होता है, ये सब आपको याद रखना है। और सोडियम जो है विद्युत का सुचालक होता है। ठीक है, सोडियम धातु बेंजीन और ईथर में घुलनशील होता है, यानी विलय होता है, मतलब डूब जाता है उसमें, याद रखिएगा। ठीक है, आया सब समझ में। और सोडियम का बहुत सारा यौगिक है जो एग्जाम में पूछता है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड को का, क्या कहा जाता है, या फिर कॉस्टिक सोडा, आप लोग नाम सुने हैं ना, कॉस्टिक सोडा। आपसे पूछता है कॉस्टिक सोडा का फॉर्मूला बताइए, कॉस्टिक सोडा का नाम बताइए, किसको कॉस्टिक सोडा कहा जाता है। तो ये सब सोडियम का ही यौगिक है। ठीक है, तो कॉस्टिक सोडा होता है NaOH, तो याद रखना है सोडियम हाइड्रोक्साइड को कॉस्टिक सोडा कहा जाता है। समझ में आया, NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड को कॉस्टिक सोडा कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद पूछता है सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या है, बताइए सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या है? ठीक है, तो याद रखना है सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला होता है Na2CO3 और जल का इसमें 10 अणु होता है, यानी टेन एच टू ओ। ठीक है, तो सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होता है? Na2CO3 dot ten H two O, यानी जल का 10 अणु होता है सोडियम कार्बोनेट में। आया समझ में? और सोडियम कार्बोनेट को धोवन सोडा कहा जाता है, वॉशिंग सोडा कहा जाता है। तो सोडियम कार्बोनेट को धोवन सोडा या वॉशिंग सोडा कहा जाता है। सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O. Sodium bicarbonate पूछ दे तो फिर आप बताएं सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है और नाम भी आपको बताना है, सोडियम बाइकार्बोनेट का सूत्र और नाम। तो सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला आप जानते हैं N A H C O three होता है। याद रखना है कि सोडियम बाइकार्बोनेट को बेकिंग सोडा या खाने वाला सोडा कहा जाता है, जानते हैं आप लोग। तो खाने वाला सोडा बोलेगा किसको कहा जाता है? तो याद रखना है खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा कहा जाता है सोडियम बाइकार्बोनेट को। सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला होता है N A H C O three. समझ में आया? तो सोडियम बाइकार्बोनेट, बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा, फार्मूला N A H C O three. ये तो ठीक है, याद हो गया। लेकिन इससे एक और बहुत जबरदस्त सवाल बनता है कि एसिडिटी दूर करने में किसका इस्तेमाल किया जाता है। जगह कम है, इसको मिटा दें। देखिए आपसे पूछेगा सोडियम बाइकार्बोनेट से सवाल कि एसिडिटी दूर करने में किसका उपयोग किया जाता है और अग्निशामक यंत्र में किसका यूज किया जाता है। ये बहुत पूछा गया सवाल है। सोडियम कार्बोनेट भी ऑप्शन में दे देता है तो कंफ्यूजन हो जाता है। आपको याद रखना है बेकिंग पाउडर जो है ना, ये अग्निशामक यंत्रों में इस्तेमाल किया जाता है, आग बुझाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है अग्निशामक यंत्र में। ठीक, तो अग्निशामक यंत्र में एक तो सोडियम बाइकार्बोनेट का इस्तेमाल हो गया, दूसरा याद रखना है एसिडिटी दूर करने में। और अभी थोड़ी देर पहले पढ़े थे M G O H whole two का उपयोग भी एसिडिटी दूर करने में किया जाता, पढ़े थे ना कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यानी मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का उपयोग एसिडिटी दूर करने में किया जाता है। तो वैसे ही सोडियम बाइकार्बोनेट का उपयोग भी हम लोग एसिडिटी दूर करने में करते हैं। समझ में आया? तो ये सवाल पूछेगा आपसे एग्जाम में जरूर, एसिडिटी दूर करता है सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, तो याद रखिएगा एसिडिटी दूर करने में और आग बुझाने वाले यंत्रों में सोडियम बाइकार्बोनेट यानी खाने का सोडा या बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, इसके अलावा ग्लोबर सॉल्ट पूछता है बहुत ज़्यादा, ग्लोबर सॉल्ट का फॉर्मूला क्या होता है? तो सोडियम सल्फेट को ग्लोबर सॉल्ट कहा जाता है और इसका फॉर्मूला क्या होता है ग्लोबर सॉल्ट का हम लिख दे रहे हैं। अगर आपसे पूछेगा ग्लोबर सॉल्ट का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, ग्लोबर सॉल्ट भी सोडियम का ही लवण है, मतलब सोडियम का ही यौगिक है। ग्लोबर सॉल्ट को सोडियम सल्फेट कहा जाता है, इसलिए याद रखना होगा आपको N A two S O four dot ten H two O. तो याद रखिएगा N A two S O four dot ten H two O Glauber salt का फॉर्मूला होता है। ठीक है, चलिए सोडियम एक पूछता है सोडियम नाइट्रेट, याद है सोडियम नाइट्रेट किसे कहा जाता है? सोडियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है पूछता है बहुत ज़्यादा, ये आपको याद होगा। सोडियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है पता है? चिली साल्ट पीटर, याद रखना है। सोडियम नाइट्रेट तो आप जान ही जान ही रहे, N A N O three होता है सोडियम नाइट्रेट, ठीक है ना। तो सोडियम नाइट्रेट को क्या कहा जाता है? तो याद रखना है चिली सॉल्ट पीटर कहा जाता है। पूछेगा चिली सॉल्ट पीटर किसे कहा जाता है या चिली सॉल्ट पीटर का फॉर्मूला क्या है?
ठीक है, तो याद रखना है चिली सॉल्ट पीटर को सोडियम नाइट्रेट भी कहा जाता है, ठीक, याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल आप देख लेते हैं, बहुत सवाल है, तो उम्मीद करेंगे आपको क्लास ठीक से लग अच्छा लग रहा होगा, समझा पा रहे होंगे होंगे हम। तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिए, क्लास को लाइक कीजिए और क्लास को शेयर कीजिए ताकि थोड़ा सा हमें भी अच्छा लगे, प्लीज़ सपोर्ट करेंगे। अगला सवाल, निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है? फिर वही सवाल, गलनांक सबसे कम है तो देख रहे हैं क्रिप्टन, क्रिप्टन आंसर मारेंगे। क्रिप्टन गैस है, अक्रिय गैस है, है ना, krypton, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये क्या है, अक्रिय गैस है, तो आंसर क्या हो जाएगा, क्रिप्टन। फटाक से आंसर कर देंगे, क्रिप्टन हमारा जो होगा इसका गलनांक सबसे कम होगा। समझ में आया? तो याद रखेंगे क्रिप्टन अक्रिय गैस है और इसका गलनांक जो होगा इनमें से सबसे कम होगा। अगला सवाल, which of the following elements has the lowest melting point? निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है? आंसर कीजिए आप ये सवाल, किसका गलनांक सबसे कम है? बहुत आसान सवाल है, आप जान रहे हैं। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी आपको याद रखना है, क्रिप्टन, क्योंकि क्रिप्टन अक्रिय गैस है, तो ये तो गैस है, क्रिप्टन अक्रिय गैस है, ठीक है। कार्बन, यहाँ पे आपको कार्बन में हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए, हो सकता है कि कार्बन में आपको कंफ्यूजन हो जाए, लेकिन आप देख रहे हैं अक्रिय गैस आया है तो अक्रिय गैस को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या होगा, क्रिप्टन। क्रिप्टन जो है इसका गलनांक सबसे कम होगा, ठीक है। और कार्बन के बारे में आपको क्या याद रखना है कि कार्बन जो है किस वर्ग का है, कार्बन किस वर्ग का है, किस ग्रुप का है, तो कैसे निकालेंगे? कार्बन का परमाणु संख्या कितना होता है, छः, तो दो और चार, बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन, बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन, यानी आवर्त सारणी के ग्रुप चौदह का तत्व है कार्बन। समझ में आया? तो आवर्त सारणी के ग्रुप चौदह का तत्व है कार्बन, याद रखिएगा। कार्बन को सार्वभौमिक तत्व, यूनिवर्सल एलिमेंट कहा जाता है। कार्बन जो है सबसे अधिक श्रृंखलन का गुण दिखाता है, ठीक है। और कार्बन के अपरूप भी होते हैं, आप जानते हैं एलोट्रॉप्स होता है, तो ये भी आपको पता होगा, हीरा जो है कार्बन का अपरूप है, ग्रेफाइट कार्बन का अपरूप है, ठीक है। तो ये सब आप याद रखिएगा। यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, सबसे कम गलनांक किसका है, क्रिप्टन का गलनांक सबसे कम होगा। समझ में आया? ठीक है, याद रखिएगा क्रिप्टन का गलनांक सबसे कम है यहाँ पे। सवाल है, which one of the following is related to the deficiency of potassium? निम्नलिखित में से कौन सा पोटेशियम अल्पता से संबंधित है? पोटेशियम की कमी से कौन सा बीमारी हो सकता है? Option number A, damage of kidney, muscle paralysis, वृक्क क्षति और पेशीय लकवा। Option number B, low blood pressure, निम्न रक्तचाप। Option number C, anaemia. Option number D, joint pain and blurry vision. तो आंसर क्या होगा आप बताएं कि पोटेशियम की कमी से कौन सा बीमारी या इनमें से कौन सा सिम्टम हो सकता है। तो सही आंसर क्या होगा, याद रखेंगे पोटेशियम की कमी से किडनी डैमेज हो सकता है और साथ ही साथ पेशीय लकवा यानी मसल पैरालिसिस हो सकता है। तो सही आंसर क्या होगा, पोटेशियम अल्पता से पेशीय लकवा और वृक्क क्षति जैसे खतरनाक बीमारी हो सकते हैं, याद रखिएगा। बाकी एनीमिया आप जानते हैं कि ब्लड की कमी से एनीमिया होता है, याद रखिएगा।
Iodised salt is useful because it, iodine युक्त नमक उपयोगी होता है क्योंकि वह option number A improves digestion, पाचन बढ़ाता है। Option number B increase resistance to disease, रोगों के लिए प्रतिरोध क्षमता में वृद्धि करता है। ऑप्शन नंबर सी थायराइड ग्रंथि को कंट्रोल करता है और ऑप्शन नंबर डी ऑल। तो आंसर करेंगे आयोडाइज्ड सॉल्ट जो है वह हमारे लिए क्यों ज़्यादा उपयोगी होता है। ठीक है, तो फटाफट आंसर करें, आयोडाइज्ड सॉल्ट हमारे लिए क्यों उपयोगी होता है। तो आप सभी जानते हैं सही आंसर क्या होगा, थायराइड ग्रंथि को कंट्रोल करता है। तो याद रखिएगा आयोडाइज्ड सॉल्ट थायराइड ग्रंथि को कंट्रोल करता है। ठीक है, समझ में आ गया। अब ये थायराइड ग्रंथि होता क्या है, तो आप सभी को पता होगा थायराइड ग्लैंड को अवटु ग्लैंड भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा थायराइड ग्रंथि को अवटु ग्लैंड भी कहा जाता है, अवटु ग्रंथि भी कहा जाता है। कहाँ स्थित है होता है अवटु ग्रंथि, बताएं अवटु ग्रंथि कहाँ स्थित होता है। ठीक है, तो अवटु ग्रंथि मनुष्य के गले में श्वास नलीय ट्रेकिया के दोनों ओर लेरिंग्स के नीचे स्थित होता है। तो याद रखना है कि थायराइड ग्रंथि जो है हमारे श्वसन नली, श्वसन नली जो होता है ट्रेकिया, उसके दोनों ओर लेरिंग्स के नीचे होता है। ठीक है, और इससे निकलने वाला जो हार्मोन है वो कौन कौन सा हार्मोन है, तो थायरोक्सिन हार्मोन याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखेंगे थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन हार्मोन निकलता है, थायराइड ग्रंथि से ट्राइडोथायरोनिन नामक हार्मोन भी निकलता है। ठीक है, और थायरोक्सिन हार्मोन याद रखना है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसमें आयोडीन अधिक मात्रा में रहता है, याद रखिएगा। और थायरोक्सिन हार्मोन का कुछ काम होता है, जैसे यह कोशिकीय श्वसन की गति को तेज करता है, शरीर की सामान्य वृद्धि जैसे हड्डी, बाल इत्यादि के विकास में भी थायरोक्सिन हार्मोन मदद करता है। पीयूष ग्रंथि के साथ मिलकर थायरोक्सिन हार्मोन शरीर में जल संतुलन का काम करता है। ठीक है, तो थायरोक्सिन हार्मोन याद रखना है, अवटु ग्रंथि भी इसे कहा जाता है। अब थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से कौन कौन सा बीमारी होता है, एक तो आप जानते हैं घेंगा। घेंगा बीमारी क्या होता है, भोजन में आयोडीन की कमी से घेंगा या ग्वाइटर नामक बीमारी होता है। ठीक है, इसके बाद आप याद रखिएगा कि जड़ मानवता, जड़ मानवता एक बीमारी होता है जो बच्चों में होता है, और इसमें बच्चे जो होते हैं वो मानसिक और शारीरिक रूप से थोड़े कमजोर होते हैं, यानी मानसिक बुद्धि जो होता है वो थोड़ा विकास कम हो जाता है। ठीक है, जड़ मा, मानवता बीमारी ये किससे होता है, आयोडीन की कमी से होता है, थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से होता है। इसके अलावा मिक्सीडमा, मिक्सीडमा बीमारी जो है ये भी याद रखना है कि थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा, तो याद रखिएगा iodised salt is useful because it controls the thyroid gland. ठीक है, अगला सवाल, in some part of in some parts of India consumption of underground water causes moulted teeth and bone damage, which one of the following following is responsible for this malady. आपसे पूछ रहा है भारतवर्ष के कुछ भागों में भूभर भूगर्भीय जल के उपभोग से दांत जो है वो कुरबुरा और अस्थि मतलब हड्डी जो है वो क्षतिग्रस्त हो जाता है। तो इनमें से कौन सा एक इस रोग के लिए उत्तरदायी है? यानी पानी में किसकी अधिकता के कारण हमारे दांत जो होते हैं वो कुरबुरे हो जाते हैं और अस्थि क्षति हो जाता है। ठीक है, तो आप ऑप्शन देख के ही बता सकते हैं फ्लोराइड आयन होना चाहिए, है ना। तो फ्लोराइड याद रखिएगा, पानी में फ्लोरीन की अधिकता से क्या होता है, फ्लो या फ्लोराइड आयन की अधिकता से हमारे दांत जो होते हैं उसका कलर चेंज हो जाता है, दांतों दांत घसने लगता है, दांत क्षय होने लगता है और साथ ही साथ बोन को भी वो डिस्ट्रॉय करता है, बोन को भी क्षति पहुंचाता है। ठीक है, which one of the following is a major effect of long term consumption of drinking water containing little less than zero to five ppm और नो फ्लोराइड। निम्नलिखित में से कौन सा अल्प अथवा बिना फ्लोराइड वाले पेयजल के दीर्घकालीन उपभोग का प्रभाव है? ठीक है, तो आंसर कीजिए इनमें से कौन सा सही आंसर हो सकता है। ठीक है, कैविटी ऑफ टूथ, दांत की गहिका, option number B erosion of nail, नाखून का अपरदन, option number C deformation of bone, हड्डी की विकृति, option number D moulting of teeth, moulting of tooth, दांत का चित्तीदार होना। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, दांत का चित्तीदार होना। ठीक है, तो याद रखिएगा, पूछता है यहाँ पे अगर zero zero point five PPM से कम या फिर बिना फ्लोराइड वाला पानी अगर हम पीते हैं काफी लंबे समय तक तो दांत जो होगा वो क्या होगा, चित्तेदार रहेगा। ठीक है, तो ये आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। Which of the following treatments is the latest for the treatment of all types of cancer? सभी प्रकार के कैंसर की चिकित्सा हेतु निम्नलिखित में से कौन सा उपचार नवीनतम है? तो कैंसर के लिए कौन सा उपचार नवीनतम है आप बताएंगे। Option number A three dimension conformal radiation therapy, three D C R T. Option number B immunotherapy मतलब प्रतिरक्षात्मक चिकित्सा, ठीक है। Option number C intensity modulated radiation therapy, तीव्रता अधिमिश्रित विकिरण चिकित्सा। ऑप्शन नंबर डी अनुलक्षित चिकित्सा। ठीक है, तो आंसर कीजिए, अगर पता है तो आंसर कमेंट करें, कोशिश कीजिए आंसर करने का, गलत होगा तो कोई बात नहीं है। ठीक है, आंसर करें।
तो सही आंसर क्या होगा? देखिए पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है सभी प्रकार के कैंसर की चिकित्सा हेतु कौन सा उपचार किया जाता है। तो कैंसर की चिकित्सा के लिए याद रखना है three dimensional conformal radiation therapy यानी थ्री डी सी आर टी का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, समझ में आया? तो आप याद रखिएगा कि कैंसर की इलाज के लिए three dimensional ready three dimensional conformal radiation therapy का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, और कैंसर बीमारी में आप जानते हैं कि हमारे शरीर का जो कोशिका है वो बहुत ज़्यादा अचानक वृद्धि करता है, उसमें मतलब बहुत ज़्यादा वृद्धि होने लगता है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा कि मानव मानव के शरीर के किसी भी अंग में त्वचा से लेकर अस्थि तक यदि कोशिका का जो ग्रोथ है वो अनकंट्रोल्ड हो जाए, अनियंत्रित हो जाए, तो इसके परिणाम स्वरूप कोशिकाओं में अनियमित गुच्छा बन जाता है। इन अनियमित कोशिकाओं के गुच्छे को कैंसर कहते हैं। कैंसर को स्थापित होने में जो समय लगता है उसे लेटेंट पीरियड कहते हैं। कीमोथेरेपी, आप जानते हैं कीमोथेरेपी के द्वारा कैंसर का उपचार किया जाता है। तो कैंसर के उपचार के लिए कीमोथेरेपी का इस्तेमाल किया जाता है, आप याद रखेंगे। इसके अलावा आपको पता ही होगा, यहाँ से सवाल पूछता है ल्यूकेमिया क्या है, तो ल्यूको ल्यूकोमासाइट के असामान्य वृद्धि के कारण ल्यूकेमिया होता है, यानी ब्लड कैंसर कहते हैं ल्यूको ल्यूको ल्यूकोमिया को। तो याद रखिएगा अगर पूछता है ल्यूकेमिया क्या है तो ब्लड कैंसर को ल्यूकेमिया कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपको पता होगा कि रेडियो सक्रिय स्ट्रोंशियम नाइन्टी के द्वारा अस्थि कैंसर हो सकता है। तो याद रखिएगा स्ट्रोंशियम एटी सॉरी स्ट्रोंशियम 90 स्ट्रोंशियम 90 के कारण अस्थि कैंसर, बोन कैंसर हो सकता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये सब सवाल आप याद रखेंगे। कैंसर की चिकित्सा हेतु three D C R T technology का इस्तेमाल किया जाता है। Which disease among these is spread by protozoa? कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? तो आंसर करेंगे इनमें से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है। तो आप सभी जानते हैं यहाँ पे आंसर क्या होने वाला है, मलेरिया। मलेरिया जो है प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाला बीमारी है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा, मलेरिया प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। और आप जानते हैं कि मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है। याद रखिएगा मलेरिया प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है। रोनाल्ड रॉस ने मलेरिया परजीवी के बारे में बताया था। किसने बताया था? Ronald Ross. Ronald Ross Ross ने मलेरिया परजीवी के बारे में बताया था, याद रखिएगा। और मलेरिया बीमारी में क्या होता है, हमारा जो लाल रुधिराणु है वो नष्ट हो जाता है, यानी आरबीसी की कमी हो जाती है। ठीक है, तो मलेरिया बीमारी में आरबीसी की कमी हो जाती है और जब आरबीसी की कमी होगी तो उससे क्या होगा, ब्लड की कमी हो जाएगी। समझ में आया? तो याद रखना है मलेरिया बीमारी में ब्लड का कमी हो जाता है, आरबीसी का कमी हो जाता है। समझ में आया? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, मलेरिया रोग में लाल रुधिराणु नष्ट हो जाते हैं तथा रक्त में कमी आ जाती है। और मलेरिया के उपचार के लिए कुनैन, पेलुड्रीन, क्लोरोक्विन, प्रीमाक्विन ये सब औषधि जो है उपयोग में लाया जाता है। ठीक है, अब यहां से आपको याद क्या रखना है, कुछ ये सब सवाल याद रखना है, कुछ ऐसा बीमारी के बारे में जो प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। तो प्रोटोजोआ के द्वारा कौन कौन सा बीमारी होता है आपको याद रखना है। सवाल पूछता है मलेरिया, ठीक है, तो मलेरिया प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है, मादा एनाफिलीज मच्छर वाहक होता है इसका, आप जानते हैं। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है पेचिस, पेचिस बीमारी का किसको प्रभावित करता है, तो पेचिस आंत को प्रभावित करता है। तो याद रखिएगा पेचिस आंत को प्रभावित करता है और पेचिस जो है प्रोटोजोआ द्वारा होने वाला बीमारी है। किससे होता है पेचिस, तो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। तो याद रखिएगा एंटी अमीबा हिस्टोलिटिका परजीवी के कारण पेचिस नामक बीमारी होता है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल होगा, पूछता है हिस्टोलिटिका। तो याद रखेंगे पेचिस किसके कारण होता है, तो पेचिस एंटी अमीबा हिस्टोलिटिका प्रोटोजोआ के कारण होता है, ठीक है। और यह पेचिस जो बीमारी है आंत को प्रभावित करता है, याद रखिएगा। कालाजार, कालाजार भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। कालाजार जो बीमारी है किस भाग को प्रभावित करता है, तो कालाजार बोन मेरो को प्रभावित करता है। तो याद रखिएगा कालाजार बोन मेरो यानी अस्थि मज्जा को प्रभावित करता है। कालाजार बोन मेरो अस्थि मज्जा को प्रभावित करता है। और कालाजार किससे होता है, लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ से होता है, ठीक है। तो कालाजार किस प्रोटोजोआ से होता है, तो लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ से होता है। समझ में आ रहा है? तो ये सवाल भी बहुत पूछा जाता है, तो याद रखिएगा कालाजार लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ के द्वारा होता है और कालाजार बोन मेरो को अस्थि मज्जा को प्रभावित करने वाला बीमारी है। और कालाजार का वाहक क्या होता है, तो याद रखिएगा बालू मक्खी। पूछता है एग्जाम में कालाजार का वाहक क्या है, तो सैंड फ्लाई। कालाजार का मक्खी, कालाजार का वाहक क्या है, तो सैंड फ्लाई मक्खी के द्वारा, बालू मक्खी के द्वारा कालाजार बीमारी जो है ये फैलाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे समझ में, तो ये सब आप याद रखिएगा। तो प्रोटोजोआ के द्वारा कौन सा बीमारी होता है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा मलेरिया। मलेरिया जो है प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाला बीमारी है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल आप देख लेते हैं, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट सवाल था। चलिए, Which of the following parasites is responsible for 65% of the cases of malaria in India? Bharat में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत रोगियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी उत्तरदायी होता है? तो आंसर करेंगे, भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत रोगियों के लिए कौन सा परजीवी जो है वो जिम्मेदार है? तो आपको याद रखना है कि भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत रोगी के लिए वी मतलब पी वाइवैक्स परजीवी जो है जिम्मेदार है। यानी भारत में ज़्यादातर जो मलेरिया बीमारी होता है वो किस परजीवी के कारण होता है? तो याद रखिएगा पी वाइवैक्स परजीवी के कारण होता है, ठीक है। पी वाइवैक्स परजीवी के कारण भारत में अधिकतर मलेरिया बीमारी होता है, याद रखेंगे, ठीक है।
कुनैन जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? आंसर करेंगे कुनैन जो मलेरिया के लिए दवा के रूप में बहुत ज़्यादा कारगर होता है, तो कुनैन दवा जो है पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? ठीक है, तो आपको पता होगा सिनकोना, याद है? तो आप जानते हैं कि सिनकोना, सिनकोना की छाल से जो है दवा मिलता है कुनैन। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। कौन कौन सा दवा है तो एक बार लिख लीजिएगा, कुनैन, पेलुड्रीन, ठीक है, कुनैन, पेलुड्रीन, क्लोरोक्विन। ठीक है, ये आप लोगों को याद होना चाहिए एकदम एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। तो पेलुड्रीन, क्लोरोक्विन, ठीक है, क्लोरोक्विन, तो पेलुड्रीन, क्लोरोक्विन, कुनैन, प्रीमाक्विन, ये सब याद रखना, मलेरिया का कुछ दवा है। और कुनैन दवा जो है सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। किससे? सिनकोना की छाल से। ठीक है, तो याद रखिएगा कि कुनैन दवा सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। ठीक है, चलिए तो अगला सवाल देख लें। याद रखिएगा मलेरिया बीमारी में लाल रुधिराणु नष्ट हो जाता है और ब्लड की कमी हो जाती है। ठीक है, और इसके लिए कुनैन दवा बहुत ज़्यादा कारगर होता है, सिनकोना की छाल से प्राप्त होता है। Name the scientist who discovered that malaria is caused by Plasmodium parasite. मतलब उस वैज्ञानिक का नाम आपको बताना है जिन्होंने कहा था कि मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। ठीक है, तो आप आंसर कीजिएगा, मतलब मलेरिया परजीवी का खोज किसने किया? तो आप सभी जानते हैं कि रोनाल्ड रॉस, रोनाल्ड रॉस ने मलेरिया परजीवी का खोज किया। ठीक है, तो मलेरिया परजीवी का खोज किसने किया? तो याद रखिएगा रोनाल्ड रॉस ने मलेरिया परजीवी का खोज किया था। ठीक है, अब देखिए यहाँ से बहुत सारा सवाल आपका पूछता है, तो ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। मलेरिया परजीवी का खोज किसने किया? रोनाल्ड रॉस ने मलेरिया परजीवी का खोज किया था, याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ से कुछ बायोलॉजी का बहुत सारा सवाल पूछता है, जैसे रक्त परिसंचरण के खोजकर्ता कौन है? William Harvey. William Harvey ने ब्लड सर्कुलेशन की खोज की। बैक्टीरिया का खोज किसने किया? एंटोनियो वॉन ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया का खोज किया। स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया? रेन लेनेक ने स्टेथोस्कोप का आविष्कार किया। रेबीज का टीका किसने दिया? ये सब आपको याद होना चाहिए। रेबीज का टीका किसने दिया? तो याद रखिएगा लुइस पास्चर। रेबीज का टीका किसने दिया? लुइस पास्चर। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, रेबीज। ठीक है, लुई पास्चर आप याद रखिएगा। रेबीज का टीकाकरण किसने किया? लुई पास्चर। ठीक है, इसके अलावा पाश्चुरीकरण भी आप जानते हैं लुई पास्चर ने। कुष्ठ रोग आप जानते हैं, कुष्ठ बीमारी जिसे हैंसन्स डिजीज भी कहा जाता है, क्योंकि कुष्ठ रोग के बारे में, कुष्ठ का रोगाणु के बारे में किसने बताया? तो हैंसन ने बताया था, इसलिए कुष्ठ रोग को हैंसन्स डिजीज भी कहा जाता है। ठीक है, तो कुष्ठ रोग के बारे में किसने बताया? हैंसन ने बताया था, याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा आपसे पूछेगा पेनिसिलिन का खोज, तो ये तो बहुत आसान है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। इंसुलिन का खोज बैंटिंग और बेस्ट। विटामिन, विटामिन के खोजकर्ता कौन है बताएं, विटामिन के खोजकर्ता कौन है? तो आप जानते हैं काश्मीर फंक, ठीक है। तो विटामिन के खोजकर्ता कौन है? काश्मीर फंक, याद रखिएगा। फिर विटामिन ए पूछेगा तो McCulloch, vitamin B McCulloch, vitamin C Holcott, vitamin D Hopkins, ठीक है। तो ये सब आप याद होगा आपको। मलेरिया परजीवी का खोज रोनाल्ड रॉस ने किया है, ठीक है, याद रखेंगे। अब देखिए एक सवाल यहाँ पे बहुत ज्यादा पूछा जाता है, आपसे पूछेगा जेनेटिक कोड का खोज किसने किया? हरगोविंद खुराना, ठीक है, याद रखिएगा। जेनेटिक कोड कृत्रिम जीन संश्लेषण के लिए हरगोविंद खुराना जी को नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, याद रखिएगा, ठीक है। टाइफाइड के जीवाणु के बारे में किसने बताया? टाइफाइड के जीवाणु बताएं, टाइफाइड के जीवाणु के बारे में किसने बताया? तो रोबर्थ, ठीक है। तो याद रखिएगा टाइफाइड के जीवाणु के बारे में किसने बताया? रोबर्थ ने बताया, ठीक है। और ब्लड रक्त समूह के बारे में किसने बताया? ब्लड ग्रुप के बारे में, तो ब्लड ग्रुप के खोजकर्ता हैं कार्ल लैंडस्टीनर, आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सब सवाल काफी इंपॉर्टेंट होता है, आप याद रखेंगे। आपसे पूछ रहा है मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है, किसने बताया? तो सर रोनाल्ड रॉस ने बताया कि मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है, ठीक है, समझ में आया, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। चार्ल्स डार्विन के बारे में आप जानते ही हैं कि चार्ल्स डार्विन की पुस्तक का नाम क्या है, पता होगा आपको, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। ये भी याद रखिएगा कि ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक कौन है? Charles Darwin. जैव विकास का सिद्धांत किसने दिया? तो जैव विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने दिया, समझ में आया। इसके अलावा जे जी जे जे मेंडल, जोहा, गेगर जोहान मेंडल, आप इनको जानते ही हैं कि गेगर जोहान मेंडल ने वंशाग वंशागति के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो कभी पूछ देगा तो वंशागति के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो गेगर जोहान मेंडल ने वंशा वंशागति के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, आप याद रखिएगा, ठीक है। तो इन सब से भी बहुत सारा सवाल एग्जाम में पूछता है, तो ध्यान देंगे आप। अगला सवाल, मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण किया जाता है, ठीक है। तो आंसर कीजिएगा, quinine is the effective medicine in the treatment of malaria is extracted from. Malaria रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण सिनकोना की छाल से किया जाता है। तो सही आंसर क्या होगा? तो याद रखिएगा मलेरिया रोग का प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण सिनकोना की छाल से किया जाता है। तो क्लास को एक बार फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिए। Sleeping sickness happens due to, निद्रा रोग नामक बीमारी होती है। स्लीपिंग सिकनेस बीमारी जो है वो किससे होता है? Option number A deficiency of vitamin A, option number B deficiency of calcium in body, option number C high blood pressure, option number D trypanosoma नामक एक कोशिकीय जीव से। ठीक है, तो आप सभी का आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर डी होगा सही आंसर। तो याद रखिएगा स्लीपिंग सिकनेस या ट्रिप्नोसोमा जो है ठीक है, या सोने की बीमारी कहा जाता है। यह ब्रेन को प्रभावित करता है। स्लीपिंग सिकनेस बीमारी जो है यह ब्रेन को प्रभावित करता है, मस्तिष्क को प्रभावित करता है, ठीक है। और यह जो होता है ट्रिप्नोसोमा नामक एक कोशिकीय जीव से होता है। और इसका वाहक क्या है, तो वाहक में क्या है, तो याद रखिएगा सीसी फ्लाई, ठीक है। ये सवाल पूछा जाएगा एग्जाम में, पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, सीसी फ्लाई मक्खी के कारण, ठीक है, सीसी फ्लाई मक्खी, तो यहाँ फ्लाई लिखी दिए हैं तो सीसी मक्खी के कारण होता है। याद रखिएगा सीसी फ्लाई या सीसी मक्खी के कारण क्या होता है, स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी होता है, ठीक है। तो स्लीपिंग सिकनेस बीमारी ब्रेन को प्रभावित करता है, यह सीसी फ्लाई के कारण होता है। और ट्रिप्नोसोमा नामक प्रोटोजोआ के कारण स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी होता है, याद रखिएगा। और इसमें बहुत ज़्यादा नींद आता है और बुखार भी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इतना ही सवाल था, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ रेगुलर रहिएगा, क्योंकि रेगुलर रहेंगे तो आप समझ रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा आपका रिवीजन होगा और कुछ नए सवाल भी आपको सीखने को मिलते रहेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। उम्मीद करेंगे कि आप क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, ताकि रेगुलर आपके लिए इसी प्रकार का क्लास ला सकें। और आप लोगों को तहे दिल से धन्यवाद करते हुए आप सभी से विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।